आज हम शीमती राधारानी जी के लिए ये गलिटर फॉमशी पर्स बनाना सीखेंगे उसके लिए हमें चाहिए गलिटर फॉमशी चलिए शुरू करते हैं आज हम एक आदशी वरत के महात्मे के बारे में चर्चा करने का प्रयास करेंगे जैसे नदियों में श्रेष्ट और शुद करने वाली है गंगा, वेदों में श्रेष्ट है गीता, सभी मा में श्रेष्ट है कार्तिक मास उसी तरह सभी तिथियों में श्रेष्ट है एकादशी तिथी जिसे हम हरी वासर और माधव तिथी के नाम से भी जानते हैं एकादशी का अर्थ है अपने ग्यारा इंद्रियों के माध्यम से अपने को प्रभु श्री कृष्ण के चिंतन में लगाना वो ग्यारा इंद्रिया क्या है? पांच कर्मेंद्रिया, पांच ग्यानेंद्रिया और एक मन अतह एकादर्शी उपवास अर्थाथ अपनी ग्यारा इंद्रियों के साथ प्रभू के निकटवास अत्वा उनकी सेवा पूर्ण तनमयता के साथ अब इस तरह से हम इसे स्टिक कर लेंगे दोनों साइट से हमारा पर्स रेडी हो गया है अब हम इसे डेकोरेट कर लेंगे एकादर्शी तिथी भगवान को अतिप्रिय है और इसकी महिवा अत्यन अपार है जो लोग यह उपवास करते हैं भगवान उनके सारे पापो को नश्ट करके अपना वैकुन धाम उनके लिए सुलव कर देते हैं इसके अलावथ जो वैशन वचारेओं का अनुसरन करते हैं उनके लिए तो यह उप्वास भगवत्रें प्रदान करने वाला है इस दिन अन्य में पाप का निवास रहता है इसलिए हमें अन्य ग्रहन नहीं करना चाहिए और विज्ञानिक दृष्टी से भी अगर लोग 15 दिन में एक बार उपवास करते हैं तो उनका शरी स्वस्थ बनेगा और नई रक्त कोशिकाओं का भी संचार बढ़ेगा तो देखिए हमारा पर्स कुछ ऐसा दिखेगा डेकुरेट करने के बार अब हम दूसरे टाइप का पर्स बनाएंगे यह एक आदर शीवरत बहुत ही आसानी से हो जाता है अगर कोई निराजल ना रह सके तो जल पीकर उपवास करें जल पीकर भी ना रह सके तो फल प्रसाद ग्रहन करें और जो यह भी ना कर सके वो अन्य वरत सामगरी जैसे कुट्टू के आटे की रोटी श्यामा के चावल आदी से भी यह उपवास रख सकते हैं सबसे महत्वपूर्ण तो यह है कि इस दिन भगवान का भजन बढ़ाएं और अपने आपको प्रभू की कृपा के पात्र बनाएं जितना जादा आप भगवान का भजन करेंगे उतना ही जादा आप भगवान की कृपा के पात्र बनेंगे इस तरह से हम एक और सर्कल इसके उपर स्टिक करेंगे इस तरह से तो देखे वक्तो यह कुछ इस तरह का दिखेगा जो आप सब भी एक यह दशी का उप्वास शुरू कीजिए बगवान शी क्रिशन को प्रसंट करने का प्रयास कीजिए अब हम स्थ स्ब्स को भी डेकूरेट कर देगे इस तरह से तरह से तरह से तरह से तो भक्तो हमारा ये पर्स भी डेकोरेट होने के बाद कुछ ऐसा दिखेगा आप भी कुछ ऐसा ही शीमती राधारानी के लिए ट्राई कीजिए और इसमें आप उन्हें कुछ भी भरके गिफ्ट कर सकते हैं तो हमारे दोनों पर्स रेडी हो गए हैं आप भी ऐसा कुछ चाय कीजिए और अपने व्यूज हमारे साथ जरूर शेर कीजिए साथ ही एकारदशी का व्रत पालन पूरी शद्धा और प्रेम के साथ करना ना भूले हरे कृष्णा